M I versus R C B का मैच है, मैं अभी अभी बता दे रहा हूं, ये मैच में हम लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग वन साइडेड जीतेंगे। पिछले मैच में भी जब एमआई का मैच था हम लोग one sided grand league one sided small league जीते थे, लेकिन आज के मैच में हम लोग ग्रैंड लीग भी वन साइडेड जीतेंगे और स्मॉल लीग भी वन साइडेड जीतेंगे। आप ध्यान से देखना वीडियो, क्योंकि अगर कल का वीडियो आपने देखा होगा, मैंने क्लियरली बोला था कि राशिद खान भाई बैटिंग से पॉइंट देके जाएगा, बॉलिंग से तो देगा देगा, बैटिंग से भी पॉइंट देके जाएगा। और भाई राशिद खान ने बैटिंग से पॉइंट क्या दिया, टीम को भी जिताया। लास्ट एक बॉल पे भाई दो रन बनाना था, लास्ट में खतरनाक रन बनाया और राशिद खान ने ही पूरा मैच जिताया। अगर लास्ट में देखोगे राशिद खान ने ही जिताया। तो सोच सकते हो कितना दूर तक, किस लेवल तक का प्रेडिक्शन दे रहा हूं कि राशिद खान का बैटिंग आएगा और बैटिंग से आपको खतरनाक पॉइंट देके जाएगा। तो भाई ऐसे प्रेडिक्शन आपको इसी चैनल पे मिलेगा, वीडियो पूरा देखना, बहुत ही शानदार वीडियो रहने वाला है। और R C B versus M I का मैच है, ये मैच वानखेड़े में खेला जाएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं Telegram के बारे में। यहाँ पे स्मॉल लीग टीम और ग्रैंड लीग का टीम मिलेगा। अगर आप Telegram ज्वाइन नहीं किए हो तो फटाफट कर लो। फर्स्ट कमेंट में Telegram का लिंक पिन करके दे दूंगा, पहले कमेंट बॉक्स में आपको Telegram का लिंक पिन करके दे दूंगा, क्लिक करके डायरेक्ट हमारे Telegram पे जा सकते हो, जहां पे दो लाख छह हजार लोग ज्वाइन हो चुका है। ठीक है, दो लाख छह हजार सात हजार लोग दिखाई देगा। ठीक है, और अगर आप देख सकते हो ऐसे आपको Telegram का लिंक भी मिलेगा, आप सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो, at the rate K U M A R five zero eight T F C. उसके बाद देखो बोट का स्मार्ट वॉच और बोट का एयर ड्रॉप आपको फ्री मिल रहा है। आज से आज से जो सबसे पहले कमेंट करेगा सिर्फ तीन ही ऐसा विनर बनेगा। उसके बाद सात विनर रैंडम कमेंट वाले बनेंगे, सात विनर रैंडम कमेंट। तो भाई अब से तीन विनर बनेंगे, फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट, बाकी सात लोग बनेंगे रैंडम कमेंट, कभी भी कमेंट कर सकते हो, सात लोग विनर बनेगा। ठीक है, आप देख सकते हो ये लोग विनर है, आज ये लोग जीत रहा है भाई, आप भी जीतो। सिर्फ आपको कुछ नहीं करना है, कमेंट करना है। क्या मिलेगा देख लो, सबके हाथ में एयर एयर ड्रॉप है, सबके हाथ में। कल के वीडियो का विनर आपके सामने है, अगर आपका नाम है तो प्लीज आप लोग अपना रिप्लाई जरूर दे देना। मैच कहां पे खेला जाएगा? वानखेड़े स्टेडियम में। इस पे हम बताते हैं पिच रिपोर्ट। सिंपल सी बात है, सिंपल मेथड से समझो। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, हाई स्कोरिंग रन देखने को मिलेगा और ऊपर से आरसीबी और एमआई का मैच है, दो सौ तो प्लस रन बनेगा, दो सौ प्लस रन बनेगा, मैं आपको पहले बता दे रहा हूं। शॉर्ट बाउंड्री है, आपको अच्छे खासे सिक्स और फोर दिखाई देगा। विकेट दोनों की तरफ से ज्यादा गिरेगा नहीं, मुश्किल से दोनों टीम मिला के मुश्किल से आठ विकेट लेते हुए दिखाई देगा, बस बस इतना ही विकेट लेगा, आठ से दस, आठ से लेके दस के बीच में विकेट लेते हुए दिखाई देगा, बस इस इससे ज्यादा विकेट गिरेगा नहीं, रन बनेगा। यहाँ पे दबा के बैटिंग फ्रेंडली पिच है और फास्ट बॉलर को अपनी टीम में रखना और बैट्समैन को अपनी टीम में लेके जाना। ठीक है, फैफ डु प्लेसिस, विराट कोहली और उधर से अगर आप देखोगे तो रोहित शर्मा है, ठीक है, ईशान किशन है, आपको अच्छा खासा सूर्य कुमार यादव आज चलते हुए दिखाई देगा, मैक्सवेल चलेगा, बहुत सारे प्लेयर आज चलेगा।
और उसके बाद यहाँ पे देखोगे एक सौ तेरह मैचेस हुआ जिसमें सेकंड बैटिंग करने वाला बासठ टाइम जीता है। एवरेज जो रन होता है एक सौ सत्तर होता है। यहाँ पे जो रन बनता है एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में सबसे ज्यादा रन बनता है। चार मैच का रिकॉर्ड उठा के देख लो, हर मैच में दो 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 सौ दो सौ रन बना है। तो इसलिए इस स्लाइड पे हम लोग ज़्यादा बात ही नहीं करेंगे। आप देखो यहाँ पे भी दो सौ रन बना है, यहाँ पे भी दो सौ रन बना है। फास्ट बॉलर ने इकतीस और स्पिनर ने चौदह विकेट लिया है, ठीक है। हेड टू हेड मैचेस की बात करते हैं, आरसीबी एक सौ निन्यानवे रन बना था, छह विकेट, एमआई दो सौ रन बना था और ये मैच मुंबई में खेला गया था, ठीक है, वानखेड़े स्टेडियम में, जिसमें कि बैटिंग कौन सबसे बढ़िया किया था, ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव बेरासी रन का पारी खेला था और भाई नेहाल ने बनाया था यहाँ पे बावन रन का। फैफ डु प्लेसिस पैंसठ रन का, मैक्सवेल अड़सठ रन और तीस रन बनाया था दिनेश कार्तिक। विजय कुमार व्यस्क ने दो विकेट लिया था, इधर से बैंड्रॉफ ने तीन विकेट लिया था। दूसरा मैच देखोगे तो ये मैच भी आ, देखोगे ये आरसीबी जीता था, जिसमें कि विराट कोहली और फैफ डु प्लेसिस दोनों बढ़िया पारी खेला था। इधर से तिलक वर्मा, नेहाल और सूर्यकुमार यादव पंद्रह रन का पारी खेला था, आरसीबी ये मैच जीता था। पॉइंट टेबल में आठ नंबर पे एमआई है, जो कि अगर देखोगे चार मैच में एक विन हुआ है और तीन लॉस, अभी तक तो लॉस में था। आरसीबी पांच मैच में सिर्फ एक जीता है और चार लॉस है, सबसे नीचे है, सबसे ऊपर आरआर है, लेकिन अब आरआर को जीटी ने हरा दिया तो आरआर नीचे चला जाएगा, केकेआर ऊपर चला जाएगा। ये पॉइंट टेबल अब वो अपडेट नहीं हुआ तो कहीं ना कहीं ऊपर चला जाएगा। देखो my eleven circle पे आपको रोजाना एक करोड़ फर्स्ट प्राइज मिल रहा है, जीतने का मौका, आप जीतो और विन करो। और ऊपर से आपको थार मिलेगा, गोल्ड मिलेगा, बहुत सारा आपको प्राइज मिलेगा। My eleven circle पे खेल के जाके देखो, देखो अगर आप अदर पे खेल रहे हो ग्रैंड लीग टीम, एक बार my eleven circle पे खेल के देखो, यहाँ पे देखो जीतने का चांस थोड़ा सा ज़्यादा रहता है और यहाँ पे भी फर्स्ट प्राइज आपको एक करोड़ मिलेगा। ऊपर से अगर अभी डाउनलोड करोगे ना तो आपको पंद्रह सौ इंस्टेंट बोनस मिल जाएगा। अगर मेरे रेफरल से डाउनलोड करोगे, मेरे रेफरल से डाउनलोड करोगे तो आपको पंद्रह सौ इंस्टेंट बोनस मिलेगा। फर्स्ट कमेंट और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, डाउनलोड कर लेना, आपको मजा आएगा। ऊपर से आपको एक रुपया वाला जो है ये मेगा कॉन्टेस्ट, ये पांच टीम से आप ज्वाइन कर सकते हो। एक रुपया, सिर्फ एक रुपया लगा के आप सोचो पांच टीम ज्वाइन कर सकते हो। और बीस परसेंट आपको डिपॉजिट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। जैसे आपने अभी डाउनलोड किया my eleven circle app, आपने डाउनलोड कर लिया और सौ रुपये भी अगर आप डिपॉजिट करते हो ना, सौ रुपया, तो सीधे एक सौ बीस रुपया मिलेगा और दस हज़ार पे सीधे बारह हज़ार मिलेगा। तो सोच रहे हो दो हज़ार आपको फायदा मिल रहा है फर्स्ट डिपॉजिट पे, रियल कैश मनी। आप कहीं पे भी स्मॉल लीग खेल सकते हो, ग्रैंड लीग खेल सकते हो। और अगर मेरे रेफरेंस से डाउनलोड करोगे तो आपको इंस्टेंट पंद्रह सौ मिल जाएगा बोनस। फर्स्ट कमेंट डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, फटाफट डाउनलोड कर लेना और खेलना स्टार्ट कर देना। प्लेइंग इलेवन में क्या कोई चेंजेस देखने को मिलेगा? मुझे लग रहा है कि शायद आरसीबी की तरफ से एक दो चेंजेस होगा। वो क्या होगा आ, देखो अभी तक तो कोई ऐसा अपडेट आया नहीं है। अगर कोई चेंज होगा, जैसे सौरभ चौहान शायद ना खेले, ठीक है, मयंक डागा शायद ना खेले, क्योंकि यहाँ पे स्पिनर को हेल्प मिलता नहीं है, तो विजय कुमार खेलते हुए दिखाई देगा आज के मैच में। मुझे जहाँ तक लगा विजय कुमार खेलेगा, महिपाल लामरोड खेलेगा, ठीक है, ये दो प्लेयर खेलते हुए आपको दिखाएगा प्लेइंग इलेवन में और दोनों इंपॉर्टेंट है। इधर से इधर से मुझे नहीं लग रहा कि कोई भी चेंजेस होगा, क्योंकि पिछले मैच में यही प्लेइंग इलेवन था और यही होगा। इधर से अनचेंजेस मेरे को लग रहा है कि कुछ भी चेंजेस नहीं होगा, ठीक है।
अच्छा, चार ओवर कौन कौन बॉलिंग करेगा उसके बारे में वो बात कर लेते हैं। रीस टॉपले चार ओवर बॉलिंग करेगा, सिराज चार ओवर बॉलिंग करेगा, यश दयाल चार ओवर बॉलिंग करेगा, ठीक है, कैमरॉन ग्रीन चार ओवर बॉलिंग करेगा। जो बाकी ओवर बचे बचेगा मैक्सवेल और मैं वो इधर विजय कुमार अगर खेला तो ये तीन ओवर बॉलिंग करेगा, मैक्सवेल को हो सकता है कि एक ओवर मिले, तो कुछ इस प्रकार। इधर से पीयूष चावला चार ओवर पक्का, इसको भी बॉलिंग मिलेगा क्योंकि बॉलिंग अच्छा कर लेता है। और बुमराह चार ओवर, मडवाल चार ओवर, कॉटजी चार ओवर, ठीक है, रमायो सैफर चार ओवर क्योंकि right arm medium fast bowler है, और कहीं ना कहीं हार्दिक पांड्या दो ओवर या तीन ओवर बॉलिंग करेगा। और अगर अगर बाय the way अगर ओवर कट हुआ तो मुझे लगा चावला का शायद कट हो जा हो सकता है, अगर पूरी तरीके से इस फास्ट बॉलर को हेल्प मिला तो कहीं ना कहीं चावला चावला दो ओवर और हार्दिक पांड्या दो ओवर, ऐसे कुछ आपको करते हुए दिखाई देगा। बाकी बॉलिंग आज पेसर्स को ज़्यादा मिलेगा, बाकी चावला यहाँ पे विकेट लेके जाते हैं कई बार, और ऊपर से right arm leg break bowler है, ठीक है, तो पीयूष चावला का हो सकता है ओवर कट हो जाए, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ पीयूष चावला का शायद ओवर कट हो सकता है और उसका ओवर हार्दिक पांड्या को मिलेगा। हार्दिक पांड्या तो वैसे भी एक दो ओवर तीन ओवर बॉलिंग जरूर करते हैं। अब आरसीबी की तरफ से हम बात करते हैं कौन कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है, परफॉर्मेंस कैसा है। पिछले मैच में फैब चौवालीस रन का पारी खेला था, आज भी खेलेगा। बैटिंग पिच है, इंपॉर्टेंट है, स्मॉल लीग टीम में लेके चलो क्योंकि इस वेन्यू पे अड़तालीस का एवरेज है, एमआई के केस में बत्तीस और लास्ट आईपीएल पचपन का एवरेज गया था, ठीक है। और कुछ टीमों में इसको कैप्टन बना के चलना ग्रैंड लीग में आज इंपॉर्टेंट होगा। विराट कोहली की बात करते हैं, एक सौ तेरह रन, बाईस रन, हर मैच में बढ़िया पारी खेल रहा है। इस वेन्यू पे पचास का एवरेज है, बत्तीस का एवरेज है एमआई के अगेंस्ट में और तिरपन का एवरेज है लास्ट आईपीएल। और अभी तक का ऑरेंज कैप में अभी विराट कोहली ही ऊपर चल रहा है, लेकिन इकलौता एक प्लेयर क्या मैच जिताएगा भैया? विराट कोहली के कंधे पे सब सब लोग चल रहा है, ये दो प्लेयर पता नहीं ये कब चलेगा, मेरे को समझ में नहीं आ रहा। मैक्सवेल तो चल ही नहीं रहा, पांच मैचों से डकआउट है भैया, पांच मैचों से कंटिन्यू फ्लॉप मैक्सवेल, क्या मतलब समझ नहीं आ रहा। इतना अच्छा बैट्समैन को इतना महंगा लोग खरीदता है और पांच मैचों से कंटिन्यू फ्लॉप है। सबको गुस्सा आ रहा होगा, आरसीबी फैन फैन को तो पूरा गुस्सा आ रहा होगा, बट टेंशन ना लो, आज के मैच में मैक्सवेल चलेगा। रिस्की पिक में इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रिकॉर्ड तो बढ़िया है, हर मैच में विकेट भी लिया है, लेकिन अब यहाँ पे देखो हर मैच में तीस का एवरेज है, चाहे लास्ट आईपीएल देख लो एमआई के अगेंस्ट में इस वेन्यू पे तीस का एवरेज, तो कहीं ना कहीं आज मैक्सवेल इंपॉर्टेंट होगा, इंपॉर्टेंट। और ग्रैंड लीग टीम में कैप्टन बना के चलेंगे मैक्सवेल को, आज आज फोड़ेगा ये। रजत पाटीदार भी आज इंपॉर्टेंट होगा अगर बैटिंग फर्स्ट करे तो, ठीक है। इस वेन्यू पे अड़तालीस रन बना चुका है, इसलिए जीएल में ट्राई करेंगे। कैमरॉन ग्रीन बैटिंग से उम्मीद मत रखना, बॉलिंग से उम्मीद रखना है तो रख सकते हो आप, ठीक है, बैटिंग से उम्मीद मत रखना। तो कहीं ना कहीं मुझे लगा आज कैमरॉन ग्रीन फिर से आज भी शायद आपको कुछ भी ज़्यादा पॉइंट नहीं देगा, बहुत ही कम पॉइंट देगा जाएगा। सौरभ चौहान शायद आज ना खेले। दिनेश कार्तिक और यश दयाल का बैटिंग आने का बहुत कम चांस, दिनेश कार्तिक का बैटिंग आने का बहुत कम चांस है इस वेन्यू पे, लेकिन चौंतीस का एवरेज है। अगर आप आरसीबी को जिता रहे हो तो फिर दिनेश कार्तिक को मत रखना, अगर हरा रहे हो तो रख लेना।
बाकी अस दयाल की बात करते हैं। अस दयाल अगर देखोगे left arm middle fast bowler, सामने में राइट ही है, लेकिन इस वेन्यू पे विकेट नहीं लिया है तो मैं अपने टीम में नहीं रखूंगा, रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। सिराज की बात करते हैं, इस वेन्यू पे आठ मैच में छः विकेट लिया, इसका भी रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, एक विकेट लेगा, मुझे लग रहा है एक विकेट मिलेगा। आज विकेट बहुत कम गिरेगा दोनों टीम की तरफ से। रिस टॉपले लास्ट में दो विकेट स्मॉल लीग टीम में रख लेते हैं, क्योंकि रिस टॉपले जो है left arm middle fast bowler है, सामने में राइट ही भरा पड़ा है, तो विकेट तो लेगा लेगा। हाँ, अगर मयंक डागर अगर आज नहीं खेला तो विजय विजय कुमार खेल सकता है, वरना इसके पास ना बेंच प्लेयर में ओवरसीज प्लेयर अच्छा अच्छा है, जैसे टॉम करन अच्छा प्लेयर है, लॉकी फर्गूसन है, देखते हैं कौन खेलेगा, लेकिन मयंक डागर का खेलने का बहुत कम चांस है। बाकी देखो इनमें से हम बात करते हैं, हिमांशु शर्मा का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, राजन कुमार का रिकॉर्ड अच्छा है, बॉलिंग अच्छा कर लेता है, Will Jack है, लॉकी फर्गूसन को अगर मौका मिला तो इस वेन्यू पे कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। टॉम करन यहाँ पे अगर बैटिंग पिच रहा तो कहीं ना कहीं टॉम करन को देखते हैं मौका मिलेगा नहीं मिलेगा, देना चाहिए यार। उसके बाद करण शर्मा है, मनोज का कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। हाँ, विजय कुमार अगर खेला तो इस वेन्यू पे एक मैच में दो विकेट लिया है। महिपाल लैमरॉर खेल सकता है, बैटिंग अच्छा कर लेता है। आकाशदीप है। अलजारी जोसेफ को शुरुआती तौर पे मौका मिला, कुछ किया नहीं, इसको धकेल दिया नीचे। अनुज रावत मैंने बेंच में इसलिए डाल दिया, शायद ये इंजर्ड है। अब हम लोग एमआई की तरफ से बात करते हैं। एमआई की तरफ से देखोगे सबसे पहले रोहित शर्मा। रोहित शर्मा इस वेन्यू पे तीस का एवरेज है, ठीक है, रोहित शर्मा का, तो स्मॉल लीग टीम में लेके चलेंगे क्योंकि अच्छा स्टार्ट करता है। लेकिन आज के मैच में थोड़ा सा खतरा मुझे लग रहा है रोहित शर्मा पे, आज खतरा लग रहा है, ठीक है। बाकी ईशान किशन आज के मैच में मुझे लग रहा है कि ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके दे सकता है, ठीक है, एवरेज रिकॉर्ड है, कहीं ना कहीं चालीस से प्लस पॉइंट देके दे सकता है। सूर्य कुमार यादव आज बढ़िया रहेगा, वन डाउन बैटिंग करेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, अड़तीस का एवरेज है, स्मॉल लीग टीम में लेके चलेंगे, वाइस कप्तान बनाएंगे सूर्य कुमार यादव। लास्ट में फ्लॉप था, लेकिन अगर आप देखोगे सेंचुरी लगाया है इंटरनेशनल मैचेस में। तिलक वर्मा इस वेन्यू पे इकतीस का एवरेज है, तिलक वर्मा पहले बैटिंग करेगा रखेंगे, सेकंड बैटिंग में नहीं रखेंगे। हार्दिक पांड्या बैटिंग से अच्छा खासा पॉइंट देके जा सकता है, बॉलिंग से तो बहुत कम उम्मीद रखना, हाँ बैटिंग से उम्मीद रखना, ठीक है। पैंतीस मैच में तेईस विकेट और अट्ठाईस का एवरेज है, कैप्टन मत बनाना। टिम डेविड की बात करते हैं, कैप्टन तब बनाना जब आरसीबी बैटिंग फर्स्ट करे, वरना फर्स्ट बैटिंग में नहीं। हाँ, टिम डेविड की बात करते हैं, पैंतालीस रन बनाया था लास्ट मैच में, और मैंने बोला भी था टिम डेविड का बैटिंग आ सकता है, तो पैंतालीस का एवरेज भी इस वेन्यू पे। रमारियो सेफर्ट पिछले मैच में उनचालीस रन साथ में एक विकेट, बैटिंग बहुत शानदार किया था रमारियो सेफर्ट, जिताने में सबसे बड़ा रोल इसी का था क्योंकि लास्ट में जो इसने रन बनाना वही रन चेज नहीं कर पाया, ठीक है। तो कहीं ना कहीं रमारियो सेफर्ट आज भी बैटिंग आपको ऊपर करते हुए दिखाई देगा, चौबीस का एवरेज है, एक विकेट, आप बहुत कम सिलेक्शन है, टीम में रख सकते हो। पीयूष चावला शायद इसके ओवर कट हो सकते हैं, सोलह मैच में पंद्रह विकेट लिया है, क्योंकि सामने में भी राइट ही भरा पड़ा है, तो इसलिए पीयूष चावला उतने इंपॉर्टेंट नहीं होंगे। बुमराह इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है, नौ मैच में तेरह विकेट, पिछले मैच में भी दो विकेट लिया था, इसलिए इंपॉर्टेंट होगा, स्मॉल लीग टीम में लेके चलेंगे। बुमराह आज भी दो विकेट लेते हुए दिखाएगा। कॉटजी इंपॉर्टेंट होगा, यहाँ पे चार विकेट और डेथ में बॉलिंग करेगा, इसलिए ये मोस्ट मस्ट इंपॉर्टेंट होगा। और पिछले मैच में मैंने रिस्की पिक में कॉटजी के बारे में बताया था कि दो से प्लस विकेट लेगा और लिया भी था। आकाश मडवाल, पिछले मैच में आकाश मडवाल फ्लॉप था, लेकिन आज के मैच में आकाश मडवाल विकेट लेगा लेकिन ज़्यादा नहीं, एक विकेट मुझे लग रहा है हो सकता है ले सकता है, क्योंकि टीम बहुत स्ट्रांग है, आरसीबी है। अर्जुन तेंदुलकर पिछले महीने में मौका मिला था, इस बार मौका नहीं मिल रहा, रिकॉर्ड ठीक ठाक है एवरेज। डेवाल्ड ब्रेविस बैटिंग अच्छा कर लेता है, इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे खेलते हुए दिखाई देता है, ठीक है। रमायो सफर तो मेन प्लेयर में। नेहाल वडेरा अगर देखोगे चौबीस का एवरेज रिकॉर्ड है, बढ़िया है नेहाल वडेरा, ठीक है। मुलानी है, उसके बाद मफाका है, मफाका को मौका मिला, इसने भी कुछ नहीं किया। प्लेयर बैटल पे चलते हैं। ईशान किशन को प्लेयर बैटल में देखोगे सिराज ने दो बार आउट किया है, फैफ डु प्लेसिस को पीयूष चावला ने दो बार, विराट कोहली को चावला ने तीन बार और जसप्रीत बुमराह ने चार बार। उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल को पीयूष चावला ने तीन बार और पांच बार बुमराह ने, ठीक है। ग्लेन मैक्सवेल को बुमराह ने पांच बार आउट किया है, तो पांच बार तो ऑलरेडी फ्लॉप है, अब देखते हैं छठा कहीं फ्लॉप ना हो जाए। दिनेश कार्तिक को पीयूष चावला ने दो बार आउट किया है। भाई मेरा प्रेडिक्शन सुन लो, एमआई मुझे लग रहा है कि आज का मैच फिर से वन साइडेड जीत सकता है। आप एमआई के फेवर में टीम बनाओगे इंपॉर्टेंट रहेगा। सूर्य कुमार आज आपको चालीस से प्लस पॉइंट देके जाएगा। ग्रैंड लीग में वाइस कप्तान बना के चलना, कैप्टन भी बना सकते हो। रोहित शर्मा आज रिस्की पिक हो लग रहा है, फिफ्टी फिफ्टी चांस है मुझे लग रहा है रोहित शर्मा का, ठीक है। फिफ्टी फिफ्टी कॉल मेरे को रोहित शर्मा पे डाउट लग रहा है आज, और क्योंकि सामने वाले जो टीम है ना अगर देखोगे तो बैटिंग अच्छा खासा करेगा। ग्लेन मैक्सवेल आज इंपॉर्टेंट रहेगा, चालीस से प्लस पॉइंट देके जाएगा, ठीक है। आप इसको जीएल टीम में दो तीन टीमों में कैप्टन बना के चलना। जसप्रीत बुमराह आज दो से प्लस विकेट लेके जाएगा। बैटिंग सेक्शन में फैफ डु प्लेसिस इंपॉर्टेंट रहेगा, उस दिन भी इंपॉर्टेंट बोला था। विराट कोहली पचास परसेंट कैप्टन बनाया है, लेकिन आज ज़्यादा पॉइंट नहीं देके जाएगा मुझे जहां तक लग रहा है। पचास परसेंट लोगों का कैप्टन है विराट, पर मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि कैप्टन के लिए सही नहीं है। बाकी हाँ टीम में रख लो। फैंटेसी टीम देख लीजिए मेरा क्या टीम है। देखिए विकेट कीपर में मैं ईशान किशन को रखा हूँ, विराट कोहली को रखा हूँ, रोहित शर्मा को और सूर्य कुमार यादव और फैफ डु प्लेसिस, ठीक है। यहाँ पे Romario Shepherd, Glenn Maxwell, Hardik Pandya, Coetzee नहीं सॉरी ग्रीन, कॉटजी और जसप्रीत बुमराह। ये टीम है, ये स्मॉल लीग टीम है जिसमें कि विराट कोहली कैप्टन है, वाइस कप्तान रोहित शर्मा है। बट यहाँ पे हम एक दो चेंजेस करेंगे। ग्रैंड लीग अगर आपको टीम बनाना है, ठीक है, तो पहले सबसे पहले बताता हूँ my eleven circle पे आप लोग जरूर खेलना। अगर अभी मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे आपको इंस्टेंट पंद्रह सौ का बोनस मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, फर्स्ट कमेंट में भी। और Telegram ज्वाइन कर लेना जहाँ पे आपको फाइनल टीम मिलता है। Telegram का लिंक भी आपको फर्स्ट कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा। देखो ग्रैंड लीग में क्या करना है आपको बताता हूँ। कैमरॉन ग्रीन पे थोड़ा रिस्क लेना आज ग्रैंड लीग में, और कैप्टन जो बनाना आज मैक्सवेल को, ठीक है, और सूर्य कुमार यादव को वाइस कप्तान। कैप्टन आज वाइस कप्तान बना के चलना, आज देखना दोनों चलता है नहीं चलता है, ठीक है बस। और अगर इसको इस पे रिस्क ले रहे हो तो किसको रखना है आप, अगर विजय कुमार खेले तो विजय कुमार रख लेना, वरना अगर आप चाहो तो जैसे कि रमायो सफर तो ऑलरेडी मैंने अपनी टीम में रखा है, तिलक वर्मा को ले सकते हो, ठीक है, तिलक वर्मा। अगर तिलक वर्मा को ले रहे हो तो फिर रोहित शर्मा को ड्रॉप करके आप एक काम करना, रजत पाटीदार के साथ जा सकते हो।
ठीक है। बस ये चेंजेस कर सकते हो, ये ग्रैंड लीग का टीम हो जाएगा। बाकी स्मॉल लीग टीम आप देख लो आपके सामने है। कैप्टन मैंने विराट को बनाया क्योंकि पूरा दुनिया कैप्टन विराट को ही बनाया है। वाइस कप्तान रोहित शर्मा है, लेकिन वाइस कप्तान कहीं ना कहीं हम मैक्सवेल के साथ जा सकते हैं, आज सूर्य कुमार यादव के साथ जा सकते हैं। ये दोनों में से कोई एक आज बढ़िया इनिंग पारी खेलेगा, ठीक है। बाकी फाइनल टीम आपको Telegram पे मिलेगा, Telegram का लिंक फर्स्ट कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा, क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
इस गेम में वित्तीय जोखिम की संभावना शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया जिम्मेदारी से और अपने जोखिम पर खेलें।